नमस्कार, आज बताऊंगा आपको ब्लॉग के बारे में तीन बड़े कारण जिसकी वजह से Adsense disable होता है। आपको बताऊंगा आज किन कारणों से आपको बचना है, क्या चीज़ आपको नहीं करनी है और क्या आप कर रहे हैं तो उसको रोक देना है इसी वक्त। और ये उनके लिए वीडियो है जिनका Adsense अप्रूवल हो गया है और उनके लिए भी जिनका Adsense अप्रूवल नहीं हुआ है, क्योंकि इन फ्यूचर उनके Adsense पे अप्रूवल आने वाला है, Adsense अकाउंट पे अप्रूवल आने वाला है, चाहे यूट्यूब हो चाहे ब्लॉग, कहीं ना कहीं से अप्रूवल आने वाला है। तो दोनों के लिए है, जिनका Adsense अप्रूव्ड हो चुका है और जिनका नहीं हुआ है उनके लिए भी। वीडियो पहली बार देख रहे हो तो लाइक कर देना, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। अब आपको बताता हूँ कि तीन सबसे बड़े कारण कौन से हैं जिसकी वजह से Adsense disable होता है। अब आपको लगेगा कि मैं वही बात करूंगा, इनवैलिड ट्रैफिक और कम्युनिटी गाइडलाइंस, वायलेंस या फिर कॉपीराइट कंटेंट या फिर कॉपीराइट इमेज, इनसे हट के बात करूंगा आज मैं। आपको बताऊंगा पर्सनल एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग, क्योंकि मेरा भी Adsense अप्रूव्ड हुआ था, उसके बाद डिसेबल हो गया था, तो क्या गलतियां हुई थी वो बताने वाला हूं आपको इस वीडियो में। और आपको लग रहा होगा कि घुमा फिरा के इन्हीं चीज़ों पे लाऊंगा आपको कि ट्रैफिक और कॉपीराइट कंटेंट, कॉपीराइट इमेज, इन पे नहीं। शुरुआत करते हैं एक नए आइडिया के बारे में, आप समझ लीजिए, यूँ कहिए एक नए एक्सपीरियंस के बारे में आप यूँ कह लीजिए। तो पहला सबसे बड़ा जो स्टार्टिंग में मैंने क्या गलती की, मैंने स्टार्टिंग में ही अपने दोस्तों को ब्लॉग का लिंक शेयर करने लगा। उसकी वजह से एक कारण ये बनता है, क्योंकि अब आपको इसको समझाता हूँ कि इससे क्या होगा। अगर क्योंकि उसमें शेयर का ऑप्शन तो होता है, तो उसमें शेयर करने के लिए आपको क्यों मैं मना कर रहा हूँ उसका एक्सपीरियंस आपको बताता हूँ। देखिए, स्टार्टिंग में क्या करते हैं आप लोग, आपके जो फ्रेंड्स हैं या फिर जिनको आप जानते हैं, जैसे ही Adsense अप्रूवल आता है उस वक्त की मैं एक्टिविटी बता रहा हूँ ये आपको। उससे पहले शेयर कर सकते हैं, लेकिन Adsense अप्रूवल के बाद रुक जाइए। क्यों? आपके पास 20 लोग फ्रेंड है जो आपको पता है कि 20 लोग देखेंगे ही देखेंगे। अब इसका आंकड़ा थोड़ा सा ऐसे भी लगाना कि आपके व्यूज़ कितने आ रहे थे उसके हिसाब से भी। तो आपके दोस्त 20 हैं और आपने 20 लोगों को कर दिया और आपको कंफर्म है कि 20 लोग क्लिक क्लिक करेंगे ही और उनको ही शेयर आपने किया है। आंकड़ा हालांकि 50 60 100 तो 100 लोग तो नॉर्मल कहा जाता है कि होते ही हैं जानकार लोगों के जिनको वो शेयर कर सकते हैं। उसमें से आपको पता है कि 20 लोग क्लिक करेंगे। अब 20 लोगों ने क्लिक कर दिया स्टार्टिंग में, Adsense अप्रूवल के बाद की बात कर रहा हूँ। उसमें क्या हुआ, उसके बाद और 20 या फिर 30 या फिर 40 लोगों ने, या फिर इतना ही रेंज ले लीजिए आप कि 50 लोगों ने आपका क्लिक किया, यानी कि विजिटर्स आए आपके ब्लॉग पे, तो कितने हो गए, 50 लोग हो गए। 50 में से आपने 20 लोगों को तो खुद ही शेयर कर दिया, तो इससे एक कारण बनता है इनवैलिड ट्रैफिक का। मेरे अकॉर्डिंग, मैं नहीं जानता कि अभी और लोग क्या इस मुद्दे पे कहते हैं कि शेयर करना चाहिए नहीं करना चाहिए, मैं अपनी गलती बता रहा हूँ जो मैंने किया, जो मुझे लगता है कि इनवैलिड क्लिक हुआ होगा। और वो तो बात की बात है कि किसी ने बार बार उस पर जाके किया, लेकिन जो अपनी भी गलती होती है उसको भी आपको अपने आप से देखना चाहिए, तो उसके हिसाब से बता रहा हूँ। तो 50 में से 20 लोगों ने आपका इनवैलिड क्लिक कर दिया। Invalid click in the sense कि आपका क्लिक किया और उसमें से लगभग 50%, थोड़ा सा ही कम नहीं तो आधा तो आपके अकॉर्डिंग आपके शेयर करने पे ही आ, खुल रहा है। अब आपको लग रहा होगा कि ये तो होता ही है नॉर्मल, लेकिन ये चीज़ कंटिन्यूअसली जब होती है 10 दिन, तो वो कहीं ना कहीं उस रेशियो को जो ऑर्गेनिक व्यूज़ आ रहा होता है आपके उस पर, उसको कहीं ना कहीं डैमेज करता है, क्योंकि रेगुलर 20 लोग धड़ाधड़ आपके पक्का पक्का होता है। मेरे तो 4 या 5 या 10 लोग ही थे जो लोग रेगुलर क्लिक कर रहे थे, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। जब मेरा डिसेबल हो सकता है तो आपका भी हो सकता है। तो कहीं ना कहीं ऑर्गेनिक व्यूज़ को वो हर्ट करता है, डैमेज करता है। क्यों? क्योंकि वो रेगुलर वहाँ से व्यूज़ आ रहे हैं, सेम लोकेशन से, सेम डिवाइस से, सेम नेटवर्क से, इस वजह से। और जो ऑर्गेनिक यानी कि और लोग जो हैं वो जुड़ के जो आते हैं वो अलग अलग से आ तो रहे हैं, लेकिन वो लोकेशन, वो जहाँ पे आपका दोस्त रहता है या ज़्यादा उनका उठना बैठना है, वो लोकेशन जो है एक तरह से रोज़ की उस व्यूज़ पे हो जाती है, उस ब्लॉग पे हो जाती है। तो कहीं ना कहीं ये Adsense को इनवैलिड ट्रैफिक के नज़रिए से देखने को आपके ब्लॉग को मजबूर करता है। तो पहला ये है, ये शायद मैंने अभी तक तो ऐसा ये नहीं सुना है। हाँ, एक टेक्निकल चैनल है, नाम नहीं लूँगा, टेक्निकल चैनल्स आप देखते ही होंगे जो लोग इन सब चीज़ों में काम करते हैं, जो इस लाइन में आते हैं, उनका ये कहना था कि उन, उन उनके जो वेबसाइट है उनके 40% वो जो है उनके थ्रू यानी कि उनके यूट्यूब के थ्रू आ रहा था और 60% उनका ऑर्गेनिक था, तो उसके वजह से Adsense डिसबैलेंस नहीं हो रहा था। ये उनकी सेंटेंस थी और काफ़ी जाने माने टेक्निकल की नॉलेज वो देते हैं। तो ये कहीं ना कहीं उस चीज़ से भी कनेक्ट करता है, तो वो चीज़ आपको नहीं करना है, शेयर स्टार्टिंग में नहीं करना है। स्टार्टिंग में स्टार्टिंग की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। फिर उसके बाद करते हैं, छोटा सा एक और टॉपिक आ जाता है। दूसरे टॉपिक की बात, सेल्फ क्लिक। हमारे अंदर एक होती है जिसको कहते हैं चुल, कि भाई करना ही है, क्लिक करके देखते हैं कैसा हो रहा है, क्या हो रहा है। तो वो सबसे बड़ी गलती हो जाती है। इनवैलिड क्लिक तो वहाँ हो गया, इनवैलिड क्लिक वो तो हो गया ट्रैफिक जो मैंने पहले बात की, ये हो गया इनवैलिड क्लिक।
आपके ब्लॉग पर। तो ये गलती मैंने की थी, मैंने अपने फ़ोन से तो हालांकि नहीं की थी क्योंकि इतना नॉलेज था कि अपने डिवाइस से एटलीस्ट नहीं करना है, लेकिन अपने घर में अपने पापा के फ़ोन से, अपने बहन के फ़ोन से जाके एक दो एड मैंने क्लिक कर दिया था। तो ये सेल्फ क्लिकिंग से आपको बचना है, जो कि मैंने कर दिया। अब बात कर लेते हैं तीसरे की। अब आप कह रहे होंगे कि सेल्फ क्लिक, और काफ़ी वीडियोस में आपने देखा होगा कि लोग कहते हैं कि आप अपने फ़ोन से मत देखिए, अपने और आस आसपास के जो लोग हैं उनमें देखिए। अब मैं यूट्यूब चैनल जो है वो मैंने देखना बंद करवा दिया है अपने घर में कि और कोई लोग मेरी वीडियो ना देखें। पहले मैं चाहता था कि टाइम वॉच टाइम बढ़े, उसके लिए देखता था क्योंकि लोग कहते थे, लेकिन जब से ये Adsense disable हुआ है यूट्यूब में मैंने बंद करवा दिया घर में कि कोई भी मेरे वीडियो घर में किसी भी फ़ोन से कोई नहीं देखेगा, क्योंकि नेटवर्क सेम, लोकेशन सेम और 10-5 मीटर की रेंज में ही वीडियो अपलोड हो रही है, वहीं देखी जा रही है। तो ये एक तरह से क्योंकि मशीनरी सिस्टम बहुत हार्ड हो गया है, बहुत ही एक हिसाब से यूँ कह लीजिए कि बहुत ही कमर कस ली है मशीनरी ने इन सब चीज़ों के लिए। तो आपको इससे सेल्फ क्लिकिंग से बचना है, किसी भी हालत में आपको क्लिक नहीं करना है, बस बात खत्म। तीसरी बात कर लेते हैं, स्टार्टिंग में जब आप Adsense अप्रूवल हो जाता है, व्यूज़ ज़्यादा आने लगते हैं, तो आपको लगता है कि Adsense अप्रूवल हो गया है, मैंने लोगों तक फैला दिया है बात को, तो इस वजह से लोग देख रहे हैं, बार बार आके वहाँ पे क्लिक कर रहे हैं कि देखें कैसा एड आ रहा है। तो इसी चीज़ से आपको बचना है, जो मैंने गलती कर दी। अब इसको आप कैसे रेशियो कैसे निकाल सकते हैं कि भाई ज़्यादा आ रहे हैं, इनवैलिड क्लिक आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इसके लिए मैंने एक फिर आपको एग्जांपल देना चाहूँगा, किसी टेक्निकल चैनल का नाम फिर से नहीं लूँगा। उनका ये कहना है कि जब आप रेशियो निकालते हैं तो मान लीजिए आपके एवरेज व्यूज़ आ रहे हैं 50-60, जिस पे आपका अप्रूवल आया है। मेरा था 50 से 70, 100, बहुत माइनर केस में बहुत ही कम जाता था 100 पे। तो जब से Adsense अप्रूवल आया था तब से मेरा ब्लॉग जो है उस पर व्यूज़ जो है करीब आ रहे थे 150, 200, 250, 220, इस तरह से हो गए। तो मैं इस चीज़ में खुश था कि ठीक है व्यूज़ आ रहे हैं, तो उस चीज़ को मैं एक प्लस पॉइंट के तौर पे ले रहा था, क्योंकि उस टाइम पे Adsense अप्रूव जब होता है तो आपको लगता है कि हाँ ठीक है भाई बढ़िया है, अगर आ रहा है तो आने दो, ट्रैफिक आ रहा है तो आने दो। तो उस चीज़ से आपको एक माइंड में ये क्लिक करना है, उस वक्त आपको अपने हिसाब से अपना रेशियो निकालना है कि अगर 50-60 पे, जैसे मेरा 50-60 पे Adsense अप्रूवल आया था तो वो ठीक है, 100 200 100 150 तक काफ़ी है व्यूज़ स्टार्टिंग में आना स्टार्ट हो। अब एकदम से ही आपको 200 250 आने लगे तो यहाँ पे ये शक पैदा होता है अपने अंदर, जो कि मैंने फील नहीं किया। अब जब डिसेबल हो गया मेरा अकाउंट तो मैंने फील किया कि कोई आप पे आपके ब्लॉग पे आके बार बार इनवैलिड क्लिक कर रहा है। तो आपको इस केस में क्या करना है, इस केस में आपको पहले ही Adsense को मेल कर देना है कि मैं अपने आप या मैं नहीं करवा रहा हूँ इनवैलिड क्लिक, ये ऑटोमेटिकली अपने आप कोई कर रहा है, मुझे नहीं आइडिया है कि कौन ये कर रहा है। अब ये कैसे करेंगे आप, फीडबैक आपको पता ही है, फीडबैक में आप जाएंगे Adsense के, वहाँ पे फीडबैक में उनको लिख दीजिए, या तो एक फॉर्म होता है, आप सर्च करेंगे गूगल पे Adsense फॉर्म अपील, तो वो हो जाएगा।
आपको बता देता हूँ, उसको भरना है और भरने भरते वक्त ये लिखना है कि मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, ये अपने आप ही हो रहा है। तो इस चीज़ को ये तीसरा जो पॉइंट है ये सबसे ज़रूरी पॉइंट है जिसकी वजह से Adsense disable होता है अकॉर्डिंग टू मी, क्योंकि पहले एजुकेशन या प्रैक्टिकल फिर वीडियो, इसमें एजुकेशन भी है, प्रैक्टिकल भी है और वीडियो भी आपको ये बना दी मैंने। क्यों? क्योंकि Adsense नॉलेज की वजह से Adsense अप्रूवल आया और प्रैक्टिकल ये हुआ कि डिसेबल क्यों हुआ और वीडियो आपको बना के मैंने दे दी। तो तीनों चीज़ों का मैंने कॉम्बिनेशन कर दिया है। उम्मीद है कि आप ये गलतियां नहीं करेंगे। इस वीडियो में इतना ही। चैनल को Like Share Subscribe कर दें। नमस्कार।